Hello dosto, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक और वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि सभी को इंतजार था कि क्लास टेंथ से ट्वेल्थ के नॉन प्लान एडमिशन कब स्टार्ट होंगे। प्लान एडमिशन का नोटिस आ चुका था और कैसे होगा वो मैंने ऑलरेडी बता दिया था वीडियो में। तो अगर आपने प्लान एडमिशन वाली वीडियो नहीं देखी है तो I card पे आपको लिंक मिल जाएगा। Government school plan admission class eleventh कैसे ले सकते हो, तो उसके बारे में मैंने पूरी जानकारी दी थी। नॉन प्लान एडमिशन के बारे में कोई भी जानकारी नहीं आई थी, लेकिन अब यहाँ पे आ चुका है नोटिस। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको फॉर्म भरना है नॉन प्लान एडमिशन का और टेंथ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक के आप एडमिशन उसमें ले सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए। तो मैंने खोली है साइट edudel dot nic dot in की, और यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल एडमिशन्स, ये जो आपको दिख रहा है गवर्नमेंट स्कूल एडमिशन्स, आप साइट खोलोगे तो इस पर आपको क्लिक करना है सिंपली। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे आपको दिख रहा होगा admission in class six to ninth और admission in class tenth to twelfth. तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो एडमिशन होंगे ये नॉन प्लान वाले हैं, प्लान वाले एडमिशन ऑलरेडी हो चुके हैं जो क्लास इलेवेंथ के थे, आ चुका था नोटिस। तो अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जैसे कि छठी से नौवीं तक का अलग सेक्शन है और दसवीं से बारहवीं तक का अलग सेक्शन है। तो सर्कुलर और कोई सर्कुलर नहीं आया है, तो फिलहाल यही आया है हमारा टेंथ से इलेवन तक का। ये वाला पार्ट हमारा नया आया है फिलहाल अभी। कौन सा वाला पार्ट? ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट अभी नया आया है। तो अब यहाँ पर गाइडलाइंस फॉर पेरेंट्स हैं, ये आप अगर पेरेंट देख रहे हो इस वीडियो को तो ये पढ़ लीजिएगा गाइडलाइंस, या अगर आप स्टूडेंट देख रहे हो तो आप अपने पेरेंट्स को बोलिएगा एक बार पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ लें। सो, अब यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ मेन चीज़ कि आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, online registration form generation of login ID, online registration form login for completion of form. यानी पहले आपको यहाँ पर लॉगिन आईडी फिलअप करनी है, उसके बाद यहाँ पे आपका लॉगिन आईडी जब आपकी जनरेट हो जाएगी तो उसको लॉगिन आईडी को डाल के जो आपके ईमेल या नंबर पे आएगी उसके आप बाद में फॉर्म कंप्लीट करोगे। तो मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे आपको फॉर्म भरना है। तो स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट जो तारीख रखी है वो तेरह सितंबर तारीख रखी है। तो आज तीन तारीख है, तो तीन तारीख से लेकर तेरह तारीख यानी दस दिन है। इन दस दिनों में आपको फॉर्म भरना है। तो बिल्कुल तारीख को अच्छे से याद रखिएगा और जल्दी से जल्दी जो है इस वीडियो को देखने के बाद आप सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसको संभाल के रख लीजिए, because जब आप यहाँ पे भरोगे तो आपको यहाँ पे तो डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करने हैं, लेकिन जब आप स्कूल में जाओगे तो वही दिखाने हैं जो आप यहाँ पे भरोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो ये बी लिखा आ रहा है बी, इस पर आपको क्लिक करना है, जनरेशन ऑफ लॉगिन आईडी। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म यहाँ पे खुल जाएगा। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा in case of any information submitted is found incorrect at the time of physical verification of the documents, तो यहाँ पे कोई भी एडमिशन नहीं लिया जाएगा। तो अगर ऐसा हुआ कि आपने यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगा दिया कि ये डॉक्यूमेंट्स मैं इसके लिए लगा रहा हूँ प्रूफ के लिए, और वहाँ पे आप डॉक्यूमेंट्स वो नहीं दे पाए तो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। तो सोच समझ के यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स पे टिक करिएगा। इसके बाद the child will not be eligible for admission, तो यहाँ पे कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं और उसके हिसाब से यहाँ पे बात करी गई है कि आप अगर इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से नहीं चलोगे तो आप यहाँ पर एडमिशन नहीं ले पाओगे। तो यहाँ पे बोला गया है कि ये फॉर्म उन बच्चों के लिए है जो 2019 से 20 में कक्षा पास कर चुके हैं किसी रिकॉग्नाइज स्कूल से। यहाँ पे कुछ नहीं बोला ऐसा कि गवर्नमेंट स्कूल होना चाहिए, एनटीएमसी का होना चाहिए, प्राइवेट होना चाहिए, बस किसी रिकॉग्नाइज स्कूल से आपने 2019 से 20 में अगर क्लास पास करी है तो ये फॉर्म आप भर सकते हो। अब यहाँ पे आप टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, तीनों में से किसी भी क्लास में एडमिशन ले सकते हो। तो चलिए अब यहाँ पे ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम बताते हैं कैसे आप फॉर्म भर सकते हो। तो मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ सो that आपको क्लियर हो जाए। अब देखो यहाँ पे लिखा रहा है क्लास कक्षा चुनिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है टेंथ क्लास में आपको एडमिशन लेना है, इलेवेंथ में लेना है तो इलेवेंथ में आपको कौन से में लेना है, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स। ट्वेल्थ में लेना है ट्वेल्थ में कौन से में लेना है, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स। तो लेट्स से मैं इलेवेंथ का यहाँ पे करता हूँ साइंस। और मैं पहले आपको बता दूँ ये नॉन प्लान एडमिशन है। प्लान एडमिशन का प्रोसीजर मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, तो I card पे आपको वीडियो मिल जाएगी प्लान एडमिशन वाली, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आ रहा है एप्लीकेंट नेम, तो आपको अपना यहाँ पहला नाम डालना है। जैसे आपका पहला नाम मान लेते हैं राहुल है, तो आपको यहाँ पे डालना है राहुल। इतना कर लिया आपने। अब इसके बाद यहाँ पे है मिडल नेम, तो हर किसी का मिडल नेम नहीं होता, जैसे कुछ कुछ होते हैं, जैसे कि लाइक एग्जांपल दूँ मैं राहुल कुमार, तो राहुल कुमार सिंह, राहुल कुमार जैन, लेकिन हर किसी का नहीं होता। तो मान लो आप राहुल सिंह हो तो खाली यहाँ लास्ट नेम में आपको सिंह डालना है। ये मैंने जैसे एग्जांपल दिया, ठीक है। मैं पूरा फॉर्म नहीं भर के दिखा रहा बिकॉज यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन जाती है। तो यहाँ पे आप अपने फादर का नाम लिखोगे सिमिलरली जैसे आपने अपना लिखा, ठीक है। यहाँ पे सिमिलरली फिर आप मदर नेम, तो यहाँ पे मदर नेम यहाँ पे आएगा आपका, तो मदर नेम आ गया, फादर नेम हो गया। तो अब यहाँ पे डी ओ बी यानी जन्मतिथि लिखनी है, और कैसे लिखनी है, पहले डेट फिर मंथ फिर ईयर। यानी आप मान लेते हो 2005 का आपका है जन्मतिथि, तो आप कैसे लिखोगे, जैसे कि मान लेते हैं 5 सितंबर, तो 5 फिर आपको स्लैश जीरो नौ फिर स्लैश और डेट ऑफ बर्थ जो ईयर है ये, ठीक है। ऐसा आपको लिखना है जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है। अब यहाँ पे पूछ रहा है मेल फीमेल, तो आपको यहाँ पे सीधा क्लिक करना है। इसके बाद कैटेगरी, कैटेगरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है, कौन सी कैटेगरी, जनरल है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, तो जनरल मैं मान के चल रहा हूँ जनरल है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, दिव्यांग अगर आप हैं तो आप सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे, अगर नहीं है तो ये लिखा है जीरो नॉट एप्लीकेबल, तो इस पर कर लेंगे। इसके बाद रेजिडेंशियल एड्रेस जो भी आपको घर का पता है वो यहाँ पे भर देंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद असेंबली कौन सी है आपकी, विधानसभा क्षेत्र कौन सा आता है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करके भर सकते हो कौन से क्षेत्र में आता है आपका, ठीक है। अगर आपको दिक्कत आ रही हो तो आप सर्च मार सकते हो कि आपका जो एरिया है वो किस क्षेत्र में आता है, क्षेत्र होते हैं विधानसभा के, ठीक, ओके। अब यहाँ पे सिटी आपको पता है दिल्ली शहर है, दिल्ली यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे, दिल्ली, न्यू दिल्ली। स्टेट, यहाँ पे स्टेट भी दिल्ली आप सेलेक्ट कर लोगे, ठीक है, दिल्ली के लिए ही है ओनली। पिन कोड कौन सा है दिल्ली में वो आप सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद आप अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे दे दोगे और आप कौन से स्कूल में लेना चाहते हो, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे, यहाँ पे आप अपना, तो जब आप, आप यहाँ पे करोगे उसके बाद जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे जो भी आपने नंबर डाला है तो उस पर आपका लॉगिन आईडी आ जाएगा। और जब लॉगिन आईडी आ जाएगा तो आप, आप बैक करोगे, दोबारा से एडुटेल डॉट निक डॉट इन की साइट खोलोगे। अब आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो अब आपको नेक्स्ट स्टेप ये करना है, आपको लॉगिन आईडी मिल जाएगी तो आप अब यहाँ पे क्लिक करोगे online registration form, login for completion of form, तो सी वाला है जो, इस पर क्लिक करोगे। इस पर क्लिक करोगे तो आगे का प्रोसेस आपका हो जाएगा। जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके फ़ोन पे आया होगा वो आपको यहाँ पे डालना है, पासवर्ड डालना है जो भी आया होगा आपका, उसके बाद विजुअल कोड डालना है, उसके बाद लॉगिन करना है। जब आप इतना कर दोगे तो आपको वहाँ पे पूरा आगे का प्रोसीजर और जो भी है जो आपसे डिटेल पूछेगा वो आपको फिलअप कर देनी है और उसके बाद आपका यहाँ पे एडमिशन जो है फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं पूरा यहाँ पे मैंने आपको काफ़ी चीज़ें बता दी है, मैं पूरा नहीं कर पाऊँगा उस हिसाब से because मुझे एडमिशन नहीं लेना है। सो, मैंने आपको जो मेन मेन चीज़ें थी कि कैसे आप कर सकते हो, जो मेन पार्ट था वो मैंने क्लियर कर दिया है कि कैसे आपको करना है। अब इसके बाद एक और फॉर्म आएगा जिसमें आपसे कुछ डॉक्यूमेंट पूछे जाएंगे कि एड्रेस प्रूफ के लिए आप क्या लगाओगे, क्योंकि आधी इन्फॉर्मेशन आपकी ऑलरेडी ले चुके हैं वो लोग। तो स्कूल पूछा जाएगा आप कौन से स्कूल सेलेक्ट करना चाहोगे, उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कौन से एड्रेस प्रूफ के तौर पे आप लगाना चाहोगे, तो वही आप डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करिएगा जो आप स्कूल में दे सकते हो at the time of admission, ठीक है, ताकि आगे दिक्कत ना हो। तो ये है, यहाँ से आपको फिलअप करना है फॉर्म। और अगर मान लेते हो आप लॉगिन आईडी भूल गए अपनी, या मैसेज आपके फ़ोन में आया कुछ डिलीट हो गया, तो आप यहाँ पे कर सकते हो forget password of online login ID, आप पासवर्ड भूल चुके हो तो यहाँ पे आप अपना पासवर्ड दोबारा से रिकवर कर सकते हो रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर, ठीक है। तो ऐसे, और अगर आप मान लो आपने बाद में ध्यान दिया कि मैंने फॉर्म गलत भर दिया तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। वैसे तो आपको बिल्कुल ध्यान से भरना है, लेकिन मान लो कुछ ना कुछ मतलब मिस्टेक हो जाती है तो इन्होंने ऑप्शन दे रखा है ताकि कोई मिस्टेक ना हो। तो डिलीशन आप कर सकते हो। मान लो आपने फॉर्म गलत भर दिया तो आप डिलीट कर सकते हो यहाँ से, तो डिलीट हो जाएगा। रिक्वेस्ट फॉर डिलीट, दो बटन आ रहे हैं, तो अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप डिलीट कर सकते हो, रिक्वेस्ट फॉर डिलीट। और उसके बाद आपसे इन्फॉर्मेशन पूछेगा और आपका जो फॉर्म है जो आपने फिलअप किया था अपनी डिटेल के साथ वो डिलीट हो जाएगा। उसके बाद आप नए सिरे से दोबारा से भर सकते हो। तो वैसे तो आप गलती नहीं करें तो बेहतर रहेगा, तो बाकी ऑप्शन ही उन्होंने दे रखा है ताकि कोई भी दिक्कत ना आए। तो ये यहाँ पे जो है न्यू नोटिस आया है और जैसी मुझे इन्फॉर्मेशन मिली मैंने यहाँ, यहाँ पे वीडियो बनाई है। तो एडमिशन जो थे सिक्स क्लास से नाइन्थ क्लास तक के वो पहले आ चुके थे और अब फाइनली टेंथ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक का भी जो इन्फॉर्मेशन है वो पूरी आ चुकी है। तो अगर आप टेंथ में, इलेवंथ में, ट्वेल्थ में किसी में भी गवर्नमेंट स्कूल में नॉन प्लान एडमिशन लेने जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है। और अगर आपके कोई रिलेटिव में, अगर आपके कोई फ्रेंड्स में जिसको नीड हो उसको ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा अपने फेसबुक के माध्यम से, इंस्टाग्राम के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से। हर स्टूडेंट जो जिसको ज़रूरत है एडमिशन की उसके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो मैं जो मोटिव है वीडियो बनाने का वो मेरा पूरा हो जाए तो आप, मैं अकेला तो नहीं, नहीं कर सकता, तो आप शेयर ज़रूर करिएगा इस वीडियो को उन लोगों तक जिनको सच में इसकी नीड है। और जैसे कि लास्ट डेट मैंने बताई तेरह सितंबर, तो तेरह सितंबर लास्ट डेट है, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा।
तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और आपको काफ़ी समझ भी आया होगा कैसे करना है। अगर आपको थोड़ा सा दिक्कत आ रही है तो आप दोबारा से रिवाइंड करके देख सकते हो वीडियो को। अगर आपको कोई क्वेरी है, स्टिल आपकी कोई समझ नहीं आ रही चीज़ें, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर आपको कुछ अर्जेंटली पूछना है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप मुझे मैसेज वहाँ पे कर सकते हो। पर वहाँ पे कोई जेन्युइन क्वेश्चन होगा तभी आप मुझे मैसेज कीजिएगा, क्योंकि मैं वहाँ पर तभी रिप्लाई करूँगा जब आपको कुछ जेन्युइन क्वेश्चन होंगे, बिकॉज कमेंट्स में भी काफ़ी सारे वही क्वेश्चंस आते हैं जो वीडियो में मैं ऑलरेडी बता चुका होता हूँ। और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी वीडियो देखते रहने के लिए। तो मिलूंगा मैं आपको अगली वीडियो में, जब तक के लिए stay smart, take care of yourself, good bye.